बिहार के सरकारी स्कूल में जितने भी विद्यार्थी क्लास वन से लेकर ट्वेल्थ तक किसी भी क्लास में स्टडी कर रहे हैं, तो आपको जो भी साइकिल, पोशाक, छात्रवृत्ति या किसी भी योजना का लाभ मिलता है तो पैसा कब तक आएगा उसके लिए शिक्षा विभाग यहाँ पे औफीशियल अपडेट जारी कर दिया है। उसके साथ साथ जो भी विद्यार्थी टेंथ या ट्वेल्थ की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण किए हैं तो आपके प्रोत्साहन राशि को लेकर भी आंकड़ा जारी किया गया है कि कितने विद्यार्थियों के खाते में पैसा आया है और उसके साथ साथ जिनका भी पैसा नहीं आया उनके खाते में कब तक पैसा आएगा। तो आइए पूरे अपडेट को विस्तार से समझते हैं। यहाँ पे बताया जा रहा है कि तैयारी सूबे में पहले से बारहवीं के कक्षा तक पढ़ने वालों के खाते में जाएंगे पैसे। डेढ़ करोड़ बच्चों को दस के बाद पोशाक और छात्रवृत्ति की राशि। नीचे की तरफ डिटेल में बताया गया है कि पहली से बारहवीं कक्षा में राज्य के डेढ़ करोड़ से अधिक छात्र छात्राओं को पोशाक, छात्रवृत्ति इत्यादि योजनाओं की राशि का भुगतान दस अक्टूबर के बाद शुरू होगा। शिक्षा विभाग द्वारा इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। वहीं जिलों के द्वारा छात्र छात्राओं की सूची को अनुमोदित किए जाने की भी प्रक्रिया चल रही है, जिसे 10 अक्टूबर तक पूरा कर लिया जाएगा। इसके बाद वित्तीय वर्ष 2023 से 24 के अंतर्गत विभिन्न योजनाओं की राशि के भुगतान को लेकर आदेश जारी किए जाएंगे। राशि डीबीटी के माध्यम से बच्चों को खाते में सीधे भेजी जाएगी। पहली से बारहवीं के विद्यार्थी को पोशाक, छात्रवृत्ति, साइकिल और किशोरी स्वास्थ्य योजनाओं के अंतर्गत राशि का भुगतान किया जाना है। इसको लेकर शिक्षा विभाग ने सभी जिला को कक्षा एक से बारह तक के छात्र छात्राओं की सूची तीस सितंबर तक मेधा सॉफ्ट पर एंट्री करने को कहा था। इस क्रम में प्रधानाध्यापक के स्तर से अप्रैल से सितंबर माह तक पचहत्तर प्रतिशत उपस्थिति वाले छात्र छात्राओं को चिन्हित करना था। विभाग ने यह साफ कहा है कि पचहत्तर प्रतिशत हाजिरी जिन बच्चों की रहेगी उन्हीं को सरकार की लाभुक योजनाओं की राशि का भुगतान किया जाएगा। जिला कार्यक्रम पदाधिकारी योजना और लेखा के द्वारा अपने जिला की सूची को अनुमोदित करना है। अब आगे देखिए बताया जा रहा है कि पच्चीस हजार स्नातक छात्र छात्राओं को भी प्रोत्साहन राशि मिलेगा। फिर यहाँ पे देखिए बताया गया कि काफी विद्यार्थियों का जो है डाटा वगैरह एंट्री नहीं किया गया है। छात्र छात्राओं की सूची तीस सितंबर तक मेधा सॉफ्ट पर अपडेट करना था। साइकिल किशोरी स्वास्थ्य योजना की राशि का भी भुगतान होगा, पचहत्तर परसेंट हाजिरी वालों को ही मिलेगा पैसा। अब यहाँ पे आपको क्लियर समझना है कि जो भी विद्यार्थी पहले अपडेट में बताया गया है कि क्लास वन से ट्वेल्थ तक किसी भी क्लास में स्टडी कर रहे हैं, आपको क्लास के हिसाब से जो भी आपके खाते में पैसा भेजा जाएगा डीबीटी के माध्यम से पोशाक छात्रवृत्ति इत्यादि के पैसा, तो सब दस अक्टूबर से आना शुरू हो जाएगा। ठीक, बहुत बड़ी अपडेट है कि जिनका भी साइकिल, पोशाक, छात्रवृत्ति या प्रोत्साहन राशि किसी भी योजना का पैसा वंचित है तो दस अक्टूबर के बाद बस सिर्फ शर्त क्या है तो आपका नाम मेधा सॉफ्ट में हो और आपका सभी डिटेल सही सही शो कर रहा है तो कल से आपके खाते में इन सभी योजनाओं का पैसा यहाँ पे आना शुरू हो जाएगा। देखिए यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि दस अक्टूबर से इन सभी योजनाओं का लाभ भेजा जाएगा आपके खाते में। अब यहाँ पे देखिए दूसरा अपडेट हो तो साइकिल, पोशाक, छात्रवृत्ति सभी योजना का हुआ क्लास वन से ट्वेल्थ तक।
दूसरा अपडेट है यहाँ पे मैट्रिक इंटर पास प्रोत्साहन राशि के लिए कि एक लाख बच्चों को दी गई है प्रोत्साहन राशि। अर्थात कि जितने भी विद्यार्थी मैट्रिक या इंटर की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण किए तो इंटर वाले छात्राओं के खाते में पैसा आ चुका है। वहीं पे दसवीं पास विद्यार्थियों के जो भी विद्यार्थी दसवीं की बोर्ड एग्जाम फर्स्ट डिवीजन से उत्तीर्ण किए थे और प्रोत्साहन राशि के लिए आवेदन किए हैं, उनके खाते में एक लाख विद्यार्थियों के खाते में पैसा भेज दिया गया है। जिनका भी प्रथम लिस्ट में अर्थात कि जो आपका रेडी फॉर पेमेंट का लिस्ट जारी किया गया था, तो जिनका भी प्रथम लिस्ट में नाम है सभी के खाते में पैसा आ गया। आपको जाकर चेक कर लेना, सभी का स्टेटस पेमेंट डन अब शो कर रहा है। और उसके साथ साथ जिन भी विद्यार्थियों का मान लीजिए किसी कारण से पैसा नहीं आया, उनका भी अब 10 के बाद अर्थात कि कल से आना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे बताया जा रहा है कि 5 लाख छात्र को इसका लाभ मिल रहा है, पांच पॉइंट अड़सठ लाख विद्यार्थियों को, लगभग 6 लाख छात्र छात्राओं को, जिसमें से 1 लाख विद्यार्थियों का पैसा भेजा गया, अभी 4 लाख विद्यार्थियों का पैसा शेष है। और यहाँ पे देखिए आगे बताया गया कि जिनका भी नाम स्कूल किसी कारण से मेधासॉफ्ट में एंट्री नहीं किए हैं तो वैसे बच्चों को योजनाओं का लाभ नहीं मिलेगा। अब चलिए देख लेते हैं कि किन किन छात्र छात्राओं का नाम मेधासॉफ्ट के पोर्टल पे है और कल से जैसे ही पैसा आना शुरू होगा तो आप कैसे अपना पैसा वगैरह चेक करेंगे इजीली अपने मोबाइल फोन से, ताकि आपको पता चल जाए कि आपका किस किस योजना का राशि 10 अक्टूबर के दिन आ गया है। इसके लिए आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करना है और गूगल सर्च बॉक्स में यहाँ पे आइए और यहाँ इस चैनल का नाम A R career point spelling बिल्कुल सही से लिखकर टाइप कीजिएगा, आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा। A R career point dot com website आप में सबसे ऊपर शो होगा। सिंपल सा आपको इस वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने A R career point dot com official website यहाँ पे ओपन हो जाएगा। सबसे ऊपर देखिए यहाँ पे लिंक मिल जाएगा, Bihar board Matric pass protsahan rashi 2023 का पैसा आना शुरू, यहाँ से करें चेक। उसी पे क्लिक करके भी आप अपना पैसा चेक कर सकते हैं। या नीचे की तरफ यहाँ पे बढ़िएगा तो स्कॉलरशिप वाले सेक्शन में भी सभी स्कॉलरशिप की जानकारी है, तो यहाँ से भी आप अपना पैसा चेक कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ कि जो भी विद्यार्थी मैट्रिक की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण करके राशि के लिए आवेदन किया, आपका सभी का पैसा आ गया, सभी का स्टेटस पेमेंट डन शो कर रहा है, तो यहाँ से एक बार अपना स्टेटस चेक कर लीजिएगा जिनका भी लिस्ट वन में नाम है। और लिस्ट दो वालों के लिए बताया गया कि कल से पैसा आना शुरू होगा। और यहाँ पे जो महत्वपूर्ण अपडेट आया था साइकिल पोशाक छात्रवृत्ति सभी का पैसा, तो यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर लिंक है कक्षा वन से बारहवीं का साइकिल पोशाक छात्रवृत्ति का पैसा, यहाँ से करें चेक। सिंपल सा आपको इस पोस्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए साइकिल पोशाक छात्रवृत्ति के पैसा को लेकर एक एक जानकारी, ऐसे आपका भी स्टेटस सभी पेमेंट डन शो करेगा, तो आपको समझना आपके खाते में पैसा आ गया है। किस क्लास में है तो किस योजना का कितना राशि मिलेगा पूरा जानकारी है, यहाँ पे पढ़ लीजिएगा एक बार अपने क्लास के हिसाब से। अब नीचे की तरफ आइएगा, यहाँ पे सबसे ऊपर लिंक है Medhasoft me name देखें तो Medhasoft में अगर आपका नाम होगा तभी आपको इन सभी योजनाओं का पैसा मिलेगा। तो जो भी लिंक बना है यहाँ पे लिंक वन लिंक दो किसी भी लिंक पे क्लिक करना है। जैसे मैंने आपके सामने लिंक वन पे क्लिक किया, यहाँ से सिंपल सा आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, जिस भी डिस्ट्रिक्ट अंतर्गत आपका विद्यालय आता होगा। यहाँ से जो भी डिस्ट्रिक्ट आप सेलेक्ट करेंगे सभी ब्लॉक का ऑप्शन आ जाएगा, तो वही ब्लॉक सेलेक्ट कीजिएगा जिस ब्लॉक के अंतर्गत आपका स्कूल पड़ता होगा। फिर जो ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे सभी यहाँ पे स्कूल का अपडेट आ जाएगा, तो आपको अपना स्कूल सेलेक्ट करना है। यहाँ पे डाइस कोड खाली छोड़ देना और सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे जो भी स्कूल सेलेक्ट किए होंगे तो यहाँ पे देखिए उस स्कूल का पूरा डाटा ओपन हो जाएगा।
यहाँ पे ऑल रिकॉर्ड ऑफ स्कूल है लास्ट में, और यहाँ पे कुछ नंबर बना हुआ है, ध्यान से देख लीजिएगा। ऑल रिकॉर्ड ऑफ स्कूल के सामने यहाँ पे कुछ नंबर बना है, सिंपल सा आपको इस नंबर पे क्लिक करना है। अब जैसे ही इस नंबर पे क्लिक करके आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन आप करेंगे तो यहाँ पे देख लीजिए आपके विद्यालय में जिन भी छात्र छात्राओं का नाम होगा, किस क्लास में आपका नामांकन है, माता पिता का नाम सही है कि नहीं, सभी जानकारी यहाँ पे लिंग, समुदाय, कोटि, जन्म तिथि सभी ओपन हो जाएगा, देख लीजिएगा। और यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपका कौन सा आधार संख्या जुड़ा है, कौन सा मोबाइल नंबर का चार डिजिट से मिला लीजिएगा, कौन सा मोबाइल नंबर जुड़ा है, कौन सा यहाँ पे अकाउंट नंबर आपका अपडेट है। बैंक की प्रतिक्रिया में देख लीजिएगा कि आपका अकाउंट नंबर किसी कारण से रिजेक्ट वगैरह तो नहीं हुआ है। तो ऐसे आप पता कर सकते हैं कि आपका नाम मेधा सॉफ्ट में है कि नहीं। जैसे देखिए एक छात्र का रिजेक्ट है तो ऐसे शो करेगा कि इनका रिजेक्ट हो चुका है, तो इनको स्कूल से संपर्क करके सुधार कराना होगा। तो ऐसे आप अपना नाम देख लीजिएगा और आपको पता हो जाएगा कौन सा मोबाइल नंबर जुड़ा है, आपका नाम है कि नहीं मेधा सॉफ्ट में, कौन सा अकाउंट नंबर, आधार नंबर यहाँ पे लिंक है, और आपका आपका बैंक अकाउंट छटा तो नहीं है किसी कारण से। तो यहाँ से पूरा जानकारी पहले आपको चेक कर लेना है। उसके बाद जिस भी योजना का पैसा चेक करना है, यहाँ पे पर्याप्त लिंक वन बना है, किसी भी लिंक वन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे मैंने आपके सामने यहाँ पे लिंक वन पे क्लिक किया और जिस भी योजना का पैसा चेक करना है, फिर यहाँ पे उसी तरह आपको डिस्ट्रिक्ट अपना सेलेक्ट करना है। सबसे ऊपर जो डिस्ट्रिक्ट है तो जिस भी डिस्ट्रिक्ट अंतर्गत आपका विद्यालय आता होगा उस डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे ब्लॉक का ऑप्शन आ जाएगा, तो जो भी आपका ब्लॉक होगा उस ब्लॉक को यहाँ से ध्यान से सेलेक्ट कर लीजिएगा। जो भी आप ब्लॉक चुनेंगे उसमें स्कूल का ऑप्शन आ जाएगा, तो जितने भी स्कूल है सभी को ध्यान से आपको अपना स्कूल का नाम खोज लेना है यहाँ पे कि आपका स्कूल का नाम कहाँ पे है। यहाँ से आपको क्लास अपना सेलेक्ट करना है, जिस भी क्लास का आप पैसा चेक करना चाहते हैं। यहाँ पे सेक्शन आपको खाली छोड़ देना और अकाउंट नंबर वही अकाउंट नंबर टाइप कीजिएगा जो अकाउंट नंबर ऊपर हम लोग चेक किए आपका मेधा सॉफ्ट में जुड़ा है, और ये टाइप करके आपको सिंपल सही शो बटन पे क्लिक करना है। सही अकाउंट नंबर सही सही टाइप करके आप सर्च करेंगे, आपके सामने देखिए आपका पूरा पेमेंट का हिस्ट्री ओपन हो जाएगा। जिस जिस योजना का आपका पैसा आ गया होगा यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह आपका, जैसे इस विद्यार्थी का यहाँ पे स्कॉलरशिप का पैसा आ गया है, किशोरी स्वास्थ्य का, मुख्यमंत्री बालिका पोशाक योजना का, तो इसी तरह आपका पेमेंट डन शो होगा, तो समझिए आपके खाते में पैसा आ चुका है। और जिनका भी पैसा नहीं आया कल से आपके खाते में भेजे जाने की शुरुआत हो चुका हो जाएगा, और जो भी जैसे योजना का पैसा नहीं आया तो यहाँ पे ऐड होते जाएगा। तो इस तरह आपको अपना पेमेंट डन स्टेटस चेक कर लेना है। तो अभी के इस पूरे वीडियो की सारांश में बता दूं तो शिक्षा विभाग के तरफ से आज ऑफिशियल अपडेट जारी करके बता दिया गया कि 10 से अर्थात कि कल से सभी विद्यार्थी का जो भी पैसा बकाया है, साइकिल, पोशाक, छात्रवृत्ति, प्रोत्साहन राशि, किसी भी योजना का पैसा वो आपके खाते में भेजे जाने की शुरुआत कल से हो जाएगा। बस शर्त सिंपल सा है कि आपका नाम मेधा सॉफ्ट में होना चाहिए, और अगर आप प्रोत्साहन राशि के लिए आवेदन किए हैं 10वीं या 12वीं पास, तो उसके लिए आपका मतलब आप आवेदन किए हो और आपका सभी डाटा सही शो कर रहा हो। पूरा जानकारी प्रोत्साहन राशि का यहाँ से आप अगर मैट्रिक उत्तीर्ण छात्र छात्राएं हैं तो यहाँ से चेक कर सकते हैं, इंटर उत्तीर्ण छात्राओं के लिए यहाँ पे लिंक है, और पूरा साइकिल पोशाक छात्रवृत्ति का पैसा चेक करना है तो यहाँ से आकर मेधा सॉफ्ट मैंने दिखाया कि कैसे आप नाम देखेंगे और आप उसके साथ साथ कैसे यहाँ से पैसा भी चेक करेंगे, किस योजना का आपका पैसा आया है, किस योजना का बकाया है। तो कल से पैसा आने की शुरुआत हो जाएगा, तब तक यहाँ से आकर मेधा सॉफ्ट पे आपका सभी जानकारी देख लीजिए, अपना पैसा वगैरह यहीं से डायरेक्ट आप चेक कर सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।